सुनेल में बाईपास सड़क का निर्माण होने के साथ ही इस मार्ग की जमीनों के भाव सातवें आसमान पर पहुंच गए हैं। इस मार्ग पर भूमाफियाओं के द्वारा लगातार कृषि भूमियों पर अवैध तरीके से कॉलोनियां काटी जा रही है। यही नहीं, भूमाफियाओं के द्वारा कॉलोनियों के साथ साथ सरकारी भूमियों को भी अवैध तरीके से हड़प कर कॉलोनियों काट रहे हैं। इन पर प्रशासन के द्वारा कोई कार्रवाई नहीं होने की वजह से इनके हौसले और भी बुलंद होते जा रहे हैं। अब तो किसानों के खेतों पर जाने वाले मार्ग को भी हड़प कर कॉलोनी काटने जा रहे हैं। पिछले दिनों बाईपास मार्ग पर करीब 50 साल से किसानों के रास्ते को एक कॉलोनी नाइजर जेसीबी और ट्रैक्टर लेकर आया और उसके मार्ग को बंद करने लगा, लेकिन किसान विरोध करने के बाद काम रोका गया। किसान लोकेश राजू रायती, दुर्गाशंकर, तूफान सिंह, बालाराम गोवर्धन, रामलाल सहित कई किसानों ने बताया कि कॉलोनी नाइजर फारूक एवं आशु सुनेल निवासी के द्वारा हमारे खेतों पर जाने वाले रास्ते को बंद कर वहां पर प्लाट काटने की कोशिश की जा रही है। इसके लिए उनके द्वारा यहां पर जेसीबी एवं ट्रैक्टर को भी लाया गया था, लेकिन हमने विरोध किया, उसके बाद वह यहां से चले गए।
ये मामला पचास साल से ये ये रास्ता है साहब।
हाँ।
ये रास्ता में निकलवा को रास्तो है। पचास साल से हमारी ज़मीन है इधर और कम से कम पचास आदमी यहाँ निकला में। पचास आदमी निकला फारूक और आशुब जो फारूक भाई वो यहाँ जोराबरी से ये ट्रालियाँ लेके और जेसीबी लेके और यहाँ मिट्टी डालने और चावल लेके ये पूरी खाली बंद करने के लिए आया। भू माफिया पूरा और जोराबरी करते।
क्यों बंद कर रहे हो? क्यों बंद करना चाह रहे हो?
वो बंद करने चाहते वो प्लाट काटने चाहते बेच दी और इस ज़मीन को हड़पने चाहते कहीं हड़पने चाहते जोराबरी से हड़पने चाहते रास्ता बंद करने चाहते और मैं नहीं कर पा रहा मैं करवा नहीं रहा कहीं और कहीं।
मैं निकलांगा सब।
हमारा रास्ता है पचास साल से पूरा है।